हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने channel learn with engineer Rajneesh Mishra पर फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग भारत के भूगोल में भारत में परिवहन के साधन पढ़ेंगे। देखिए, भारत में परिवहन के तीन साधन हैं, जल परिवहन, स्थल परिवहन जिसमें रेल व सड़कें आती हैं, तथा तीसरा वायु परिवहन। आज हम लोग जल परिवहन पहले देखते हैं। भारत की मुख्य तटरेखा की लंबाई 6100 किलोमीटर है। ये पिछली वीडियो में भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। इस पर बहुत से घरेलू तथा अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह स्थित हैं। भारत के कुल व्यापार का लगभग 90 प्रतिशत व्यापार इन्हीं बंदरगाहों से होता है। यह सबसे सस्ता तथा सुरक्षित परिवहन माना जाता है। अब इसमें हमारे आते हैं पश्चिमी तट के पहले बंदरगाह। चलिए इनको देखते हैं। पश्चिमी तट के बंदरगाह पहला देखते हैं कांडला बंदरगाह। यह गुजरात राज्य में कच्छ की खाड़ी के तट पर स्थित है। इसका निर्माण कराची बंदरगाह के पाकिस्तान में चले जाने के बाद 1948 में बम्बई बंदरगाह के भार को कम करने के लिए विकास किया गया था इसका। यहाँ से होने वाले प्रमुख निर्यातों में चमड़ा, अभ्रक, कपास, कपड़ा, नमक तथा इंजीनियरिंग का सामान है। आयातों में उर्वरक, रसायन, गंधक, पेट्रोलियम तथा खाद्यान्न है। नेक्स्ट देखते हैं मुंबई बंदरगाह। यह महाराष्ट्र राज्य में स्थित सबसे बड़ा बंदरगाह है। भारत के कुल आयात निर्यात का लगभग 25 प्रतिशत इसी बंदरगाह से होता है। यह एक प्राकृतिक बंदरगाह है। मुंबई को भारत की आर्थिक राजधानी तथा प्रवेश द्वार कहा जाता है। यहाँ से होने वाले निर्यातों में कपास, सूती कपड़ा, अभ्रक, मैंगनीज, समुद्री उत्पाद तथा चमड़े का सामान प्रमुख है। आयातों में क्या है? कागज, रेशमी वस्त्र, रसायन, पेट्रोलियम, फल तथा मशीनें प्रमुख हैं। अगला है इसी में जवाहरलाल नेहरू या नवा शेवा बंदरगाह। यह महाराष्ट्र में स्थित भारत का अत्याधुनिक बंदरगाह है। इसका विकास मुंबई बंदरगाह के बोझ को कम करने के लिए किया गया था। अगला है आपका मार्मा गोवा बंदरगाह। यह गोवा में जुआरी नदी के बाएं तट पर स्थित है। यह कोच्चि तथा मुंबई बंदरगाहों के मध्य स्थित है। 1961 तक यह पुर्तगालियों के कब्जे में रहा था। वर्तमान में भारतीय नौसेना भी इसका उपयोग करती है। यहाँ से होने वाले निर्यातों में नारियल, काजू, चावल, लौह अयस्क, मैंगनीज, आम तथा सुपारी प्रमुख हैं। आयातों में यहाँ क्या आयात होता है? पेट्रोलियम, रासायनिक पदार्थ, उर्वरक, दवाइयाँ तथा खाद्यान्न प्रमुख है।
अगला देखते हैं, न्यू मैंगलोर बंदरगाह। यह कर्नाटक राज्य में स्थित है। इसका पृष्ठ प्रदेश अपेक्षाकृत छोटा है। पृष्ठ प्रदेश किसे कहते हैं या हिंटरलैंड? बंदरगाह के प्रभावित क्षेत्र को पृष्ठ प्रदेश कहा जाता है। न्यू मैंगलोर बंदरगाह को भारत का कॉफ़ी बंदरगाह भी कहा जाता है। कॉफ़ी बंदरगाह कहा जाता है। यहाँ से होने वाले प्रमुख निर्यात में कॉफ़ी, चाय, काजू, लौह अयस्क, चंदन की लकड़ी, मैंगनीज तथा नारियल प्रमुख हैं। आयात क्या होता है यहाँ पे? पेट्रोलियम, खाद्यान्न, रसायन तथा दवाइयों का आयात होता है। अगला देखते हैं, कोची बंदरगाह। यह केरल के मालाबार तट पर लैगून में स्थित है। कोची को अरब सागर की रानी कहा जाता है। यहाँ से होने वाले निर्यात में सुपारी, चाय, नारियल, कहवा, रबर तथा गर्म मसाले प्रमुख हैं। गर्म मसाले अधिक होने के कारण केरल को गर्म मसालों का घर भी कहा जाता है। ठीक है, आयात क्या क्या होते हैं यहाँ? खाद्यान्न, जस्ता, रसायन, इन सभी का आयात होता है। यहाँ जलयान भी बनाए जाते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अब आते हैं पूर्वी तट के बंदरगाह पे। पहला देखें, तूतीकोरिन बंदरगाह। ये कहाँ है? ये तमिलनाडु राज्य में मन्नार की खाड़ी के तट पर स्थित भारत का सबसे कम गहरा बंदरगाह है। यहाँ से लंका तथा दक्षिणी पूर्वी एशियाई देशों के साथ व्यापार अधिक होता है। यहाँ से होने वाले निर्यात में लिग्नाइट कोयला, सूती वस्त्र, सागरीय उत्पाद, कपास तथा मसाले प्रमुख हैं। आयात क्या होता है? खाद्यान्न, पेट्रोलियम, रसायन तथा मशीनों का आयात होता है। अगला देखें, मद्रास या चेन्नई बंदरगाह। यह तमिलनाडु राज्य में स्थित है। पूर्वी तट का, तमिलनाडु राज्य में स्थित पूर्वी तट का सबसे बड़ा बंदरगाह है। इसका पोताश्रय कृत्रिम है, प्राकृतिक नहीं है। यहाँ से होने वाले प्रमुख निर्यात में सूती और रेशमी वस्त्र, कहवा, रबर, मैंगनीज, तंबाकू, मछली, हल्दी तथा कपास प्रमुख है। और आयात होता है कोक, अनाज, पेट्रोलियम का। यह भारत का दूसरा बड़ा, सबसे बड़ा बंदरगाह है। आगे चलते हैं, विशाखापट्टनम बंदरगाह। यह सबसे गहरा तथा सुरक्षित बंदरगाह है। यहाँ पर जलयान निर्माण तथा तेल साफ करने की शोधनशाला स्थित है। यहाँ से होने वाले निर्यातों में लौह अयस्क, चमड़ा तथा मैंगनीज प्रमुख हैं। आयातों में सूती कपड़ा, उर्वरक, पेट्रोलियम, रसायन तथा मशीनें प्रमुख हैं।
अगला देखें, पारादीप बंदरगाह। यह उड़ीसा राज्य में स्थित कलकत्ता तथा विशाखापट्टनम बंदरगाहों के मध्य में स्थित भारत का दूसरा सबसे गहरा बंदरगाह है। यहाँ से होने वाले निर्यातों में इमारती लकड़ी, लौह अयस्क, कोयला, सागरीय उत्पाद तथा मैंगनीज प्रमुख हैं। आयातों में उर्वरक, खाद्यान्न, गंधक, पेट्रोलियम तथा मशीनें प्रमुख हैं। अगला देखते हैं हल्दिया बंदरगाह। यह पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है। इसे कलकत्ता बंदरगाह के भार को कम करने के लिए बनाया गया था। यहाँ से होने वाले निर्यात में चाय, जूट, कोयला, लौह अयस्क तथा अभ्रक प्रमुख हैं। आयात में पेट्रोलियम, उर्वरक, कागज, रबर, रसायन तथा कपास प्रमुख हैं। अगला देखते हैं कोलकाता बंदरगाह। यह पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित गंगा की प्रमुख वितरिका हुगली नदी के किनारे पर स्थित एक नदीय बंदरगाह है। इसे पूर्व का बोस्टन तथा सार्क बंदरगाह भी कहा जाता है। इसका पृष्ठ प्रदेश बड़ा है। यहाँ से होने वाले निर्यात में चाय, जूट, अभ्रक तथा कोयला है। आयात में पेट्रोलियम, ऊनी तथा रेशमी वस्त्र, मशीनें तथा उर्वरक उर्वरक हैं। पोर्ट ब्लेयर यह दक्षिणी अंडमान द्वीप पर स्थित है। इसे हाल ही में भारत सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह का दर्जा प्रदान किया है। यह घरेलू बंदरगाह था। ठीक है, तो आज हम लोगों ने ये देखा पश्चिमी तट के और पूर्वी तट के बंदरगाह, ये सारे हम लोग के जल परिवहन में आ गए। अब अगला हम लोग इसमें स्थल परिवहन पढ़ेंगे, जिसमें रेल और सड़कें हैं, तथा उसके बाद वायु परिवहन देखेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.